ओम वृंदा वृंदावनी विश्व पूजिता विश्व पावनी पुष्पसारा नंदिनी या तुलसी माता।
सादर नमस्कार, मैं अनिल कौशिक एक और पौधे के आयुर्वेदिक और आध्यात्मिक गुणों के सार वर्णन हेतु प्रस्तुत हूँ।
पद्म पुराण में स्वयं भगवान शिव ने जिनकी महिमा बताई है। गर्ग संहिता के अनुसार समुद्र मंथन के बाद भगवान विष्णु के अश्रु बूंद और अमृत के मिलने से उत्पन्न एक ऐसा चमत्कारी वरदान रूपी पौधा जिसकी आध्यात्मिक और आयुर्वेदिक महिमा है। हर सनातनी घर में तुलसी पूजन विधि विधान से किया जाता है। यहाँ तक कि हरी चंदन तुलसी काष्ठ को घिसकर बनाया जाता है, जो श्री हरि विष्णु को अति प्रिय है। पुराणों के अनुसार अगर चिता की अग्नि में तुलसी की एक छोटी सी काष्ठ को डाल दिया जाए तो आत्मीय पाप मुक्ति होना संभव है। आध्यात्मिक गुणों के साथ साथ तुलसी के अनेक आयुर्वेदिक गुण भी हैं, जैसे कि तुलसी के बीज और देसी मिश्री को मिलाकर दूध के साथ सुबह शाम सेवन किया जाए तो शारीरिक दुर्बलता में लाभ मिलता है। तुलसी के पत्तों को पीसकर बालों की जड़ों में लगाएं तो बाल मजबूत होते हैं। तुलसी के पत्तों के रस की चार चार बूंदें दोनों नाकों में डालने से सरदर्द और माइग्रेन में आराम मिलता है। तुलसी के पत्ते, अदरक, हरी मिर्च और मोटे नमक की चटनी को भोजन के साथ खाने से भूख न लगने की समस्या और पेट के इन्फेक्शन में राहत मिलती है। तुलसी के पत्ते, मुलेठी और गुल बनफसा ये पंसारी की दुकान पर मिल जाता है। तीनों को मिलाकर काढ़ा बनाकर पीने से सांस की बीमारी में अत्यंत लाभ मिलता है। तुलसी के पत्ते, मिश्री और काली मिर्च को चूसने से गला बैठा हो तो ठीक हो जाता है। तिल के तेल में तुलसी के पत्तों को पकाकर कान में डालने से कान दर्द में संपूर्ण आराम मिलता है। तुलसी के पत्तों के रस में अदरक का रस और शहद मिलाकर चाटने से उल्टी और जी मिचलाने जैसी समस्या में तुरंत आराम मिलता है। तुलसी के पत्ते, अदरक का टुकड़ा, काली मिर्च, इलायची को कूटकर पानी में उबालकर काढ़ा बनाकर पीने से सर्दी, खांसी, यहाँ तक के निमोनिया भी ठीक हो जाता है। तुलसी में vitamin C, calcium, zinc, iron पाए जाते हैं। इसमें anti inflammatory, anti bacterial, anti allergic, antioxidant गुण भी मौजूद हैं। यह एक बहुत ही अच्छा प्राकृतिक इम्यूनिटी बूस्टर है। बोलो तुलसी माता की जय।
फिर मिलते हैं इसी तरह ही आध्यात्मिक और आयुर्वेदिक गुणों से ओतप्रोत किसी और पौधे के साथ। धन्यवाद।